फ्रेंड्स, मैं रवि भारद्वाज और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel csetuts4you, that means computer science and engineering tutorial for you. So friends, PHP tutorial series के आज के इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं हमारे नेक्स्ट ऑपरेटर इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ऑपरेटर के बारे में। सो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ऑपरेटर। तो जैसे हम लोग पिछले ट्यूटोरियल्स में बहुत से ऑपरेटर्स के बारे में डिस्कस किया है, आज जो हम लोग ऑपरेटर यूज़ करने जा रहे हैं ये ऑपरेटर बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑपरेटर होता है। मैं आपको बताता हूँ कि देखिए, अगर आपको इंक्रीमेंट ऑपरेटर का यूज़ करना है तो इंक्रीमेंट ऑपरेटर के लिए हम लोग प्लस प्लस का यूज़ करते हैं। अगर आपको डिक्रीमेंट ऑपरेटर का यूज़ करना है तो इसके लिए हम लोग माइनस माइनस ऑपरेटर का यूज़ करते हैं। इंक्रीमेंट ऑपरेटर क्या करता है, वैल्यूज़ को 1 से इंक्रीमेंट कर देता है, और वैसे ही जो डिक्रीमेंट ऑपरेटर होता है वो वैल्यू को 1 से डिक्रीमेंट करता है। चलिए देखते हैं कि कैसे प्रोग्राम में इसको यूज़ करते हैं। तो देखिए, जैसे मान लीजिए अभी मैंने एक वेरिएबल क्रिएट किया ए नाम से और ए की वैल्यू मैंने अभी प्रोवाइड करा दी है 10, तो ए की वैल्यू क्या हो गई 10। ए हमारा एक वेरिएबल है जिसकी वैल्यू है 10। अब अगर मैं इस ए की वैल्यू को इंक्रीमेंट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ लिखूँगा $a++ then enter. तो ये देखिए क्या लिखा मैंने, $a++ then enter. तो ये क्या करेगा, ए की वैल्यू को इंक्रीमेंट करता है। बट देखिए, अगर यहाँ पर मैं इसको लिखता हूँ ई को, मैंने बट क्यों बोला मैं आपको बताता हूँ। देखिए ई को यहाँ पर इस ए की वैल्यू 10 है, then हम इको स्टेटमेंट के थ्रू हम लोग ए की वैल्यू को प्रिंट कराना चाहते हैं। तो देखिए अब आपको आउटपुट में क्या मिलेगा। तो अगर हम इस प्रोग्राम को रन करेंगे तो हमको यहाँ पर आउटपुट में मिलेगा 10। अब 10 क्यों मिला आउटपुट में, तो इस चीज़ को हम लोग समझते हैं। पहले आप देख लीजिए आउटपुट। देखिए, जैसे प्रोग्राम को रिलोड करता हूँ तो आउटपुट में क्या मिल रहा है, 10। तो हम लोग तो यहाँ यूज कर रहे थे प्लस प्लस ऑपरेटर, तो वैल्यू इंक्रीमेंट होने के बाद यहाँ 11 होनी चाहिए थे, बट यहाँ पर आउटपुट में 10 कैसे प्रिंट हो रहा है, इस कॉन्सेप्ट को पहले आप समझिए। देखिए, जो प्लस प्लस ऑपरेटर होता है वो वैल्यू को तो इंक्रीमेंट करता है, बट जब हम लोग इसको फर्स्ट टाइम यूज़ करते हैं तो ये वैल्यू को इंक्रीमेंट करने से पहले ये ए की जो वैल्यू है इस वैल्यू को मेमोरी में लोड करता है, और लोड करने के बाद उस वैल्यू में 1 से उसको इंक्रीमेंट करता है। तो देखिए, जब मैं यहाँ इको स्टेटमेंट का यूज़ करके ए की वैल्यू को प्रिंट कर रहा हूँ तो यहाँ पर क्या प्रिंट हो रहा है, 10। बट अब मैं इसको फिर से यहाँ पर अब की मैं ए की वैल्यू को प्रिंट करता हूँ तो अब देखिए यहाँ पर आउटपुट में क्या प्रिंट होगा। यहाँ पर आउटपुट में हमारा प्रिंट होना चाहिए 11। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जब हम लोग ने a++ का यूज़ किया तो a की वैल्यू 10 की 10 वैल्यू ए की मेमोरी में लोड हो गई। Then जब हम लोग यहाँ पर इसकी वैल्यू को प्रिंट करा रहे हैं तो उसके मेमोरी में वो वैल्यू 1 से इंक्रीमेंट होगी। Then यहाँ पर हमको आउटपुट में मिलेगा 11। तो चलिए देखते हैं, जैसे प्रोग्राम को रिलोड किया तो देखिए यहाँ आउटपुट में क्या आ रहा है, 11। तो यहाँ पर आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा होगा कि अगर आप प्लस प्लस का यूज़ करते हैं फर्स्ट टाइम तो उसकी वैल्यू चेंज नहीं होती है, क्योंकि जब वो आप first time plus plus use करते हैं तो जो उस वेरिएबल की वैल्यू होती है स्टार्टिंग में मेमोरी में लोड होती है, उस कारण से वो वैल्यू उसके मेमोरी में इंक्रीमेंट नहीं हो पाती है। बट जब आप उसको सेकेंड बार कॉल करते हैं तो वो वैल्यू मेमोरी में उस वैल्यू को 1 से इंक्रीमेंट कर देता है, then हमको उसका इंक्रीमेंट किया हुआ वैल्यू आउटपुट के रूप में मिलता है। तो ये था हमारा इंक्रीमेंट ऑपरेटर। अगर आपको इसी टाइप से डिक्रीमेंट ऑपरेटर का यूज़ करना है तो आप कर सकते हैं। जैसे कि मैं एक और वेरिएबल क्रिएट करता हूँ b, और इसकी वैल्यू को भी मैं 10 ही क्रिएट कर रहा हूँ। और यहाँ पर अगर आप सिंपल इको के साथ अगर यूज़ करते हैं, डिक्रीमेंट करते हैं, देखिए जैसे मैंने लिखा b minus minus then semi colon ये लिखा। इसके बाद प्रोग्राम को हम लोग सेव करते हैं और सेव करने के बाद रिलोड करते हैं तो देखिए आउटपुट में क्या प्रिंट होता है। आउटपुट में वापस से क्या आया, 10 ही आया। मतलब ए की वैल्यू 10 है तो हम लोग जब डिक्रीमेंट कर रहे हैं तो यहाँ पर ए की वैल्यू 10 ना आकर 9 ना आ करके 10 ही आ रही है, क्योंकि जो बी की वैल्यू है पहले बी की मेमोरी में लोड हो रही है, then वो उसको डिक्रीमेंट करेगा। अब हम अगर दोबारा से इस बी की वैल्यू को प्रिंट करते हैं तो आप देखेंगे अब हमको यहाँ पर इंक्रीमेंट होने के बाद, सॉरी डिक्रीमेंट होने के बाद 9 प्रिंट होगा। चलिए देखते हैं, वापस से मैं इसको रिलोड करता हूँ। अब आप देखिए यहाँ पर आउटपुट में क्या मिल रहा है, 9। सो फ्रेंड्स I hope आपको ये जो हमारे दो ऑपरेटर्स हैं ये आपको क्लियर हो गया होगा, प्लस प्लस और माइनस माइनस ऑपरेटर। आने वाले नेक्स्ट ट्यूटोरियल में हम लोग अगले दूसरे ऑपरेटर्स के बारे में डिस्कस करेंगे। सो फ्रेंड्स अगर आपको आज का ये वीडियो क्लियर हुआ होगा तो आप हमारे चैनल्स को Subscribe करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपको कुछ डाउट होता है तो आप हमें कमेंट्स के थ्रू अपने सजेशंस को दें, हम उसे सॉल्व करके आपको उसका रिजल्ट प्रोवाइड कराएंगे। So friends thank you for watching this video, bye.